दोस्तों Class 10 का बहुत महत्वपूर्ण एक क्वेश्चन हम समझ रहे हैं, जिसमें गुणनखंड विधि द्वारा द्विघात समीकरण के आपको मूल ज्ञात करने होते हैं। ये आपका वीडियो पार्ट फोर है, अन्य वीडियो की लिंक नीचे मिल जाएगी। चैनल की प्लेलिस्ट पर विजिट करें, KclAcademy Surendra Khilery। यहाँ पे बहुत आसान तरीका है दोस्तों, जो आपका एक्स स्क्वायर का गुणांक है उसको आप क्या करो, कांस्टेंट के साथ मल्टीप्लाई कर दो। यहाँ पे कांस्टेंट कितना है, माइनस तीन सौ। तो यहाँ पे मैं ये काम करता हूँ तो मेरे पास कितना आता है दोस्तों, माइनस का सात सौ आता है। अब ये जो आपके पास 600 आया है, इसके आपको ऐसे टुकड़े करने होते हैं जिनको ऐड करने पर यहाँ जो x के गुणा में संख्या आ रही कितनी है, वन है। देखो कुछ भी बड़ी संख्या दिखाई नहीं दे रही, इसका मतलब क्या होता है, वन होता है। ये आना चाहिए और इसके जो टुकड़े हैं उनका मल्टीप्लाई करने पर वापस ये खुद भी आना चाहिए। तो इसके टुकड़े क्या बनेंगे, तो बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, हम इसके क्या कर देते हैं, देखो प्राइम फैक्टर कर देते हैं। तो यहाँ पे प्राइम फैक्टर का आप कैसे करेंगे, देखिए डायरेक्ट प्राइम फैक्टर करना बता रहा हूँ, यानी गुणनखंड करना बता रहा हूँ। ससों के ससों को क्या लिख, लिखा जा सकता है, छः मल्टीप्लाई हो सौ लिख सकते हैं। और यहाँ पे इसका मतलब क्या है, यह है, और इसका मतलब क्या है, पाँच मल्टीप्लाई पाँच मल्टीप्लाई दो मल्टीप्लाई दो, यही तो मतलब है। अब देखो यहाँ पे ये आपका पच्चीस बनता है, ये सिक्स मल्टीप्लाई फोर ट्वेंटी फोर बनता है, ठीक है। यहाँ पे मैं क्या काम करता हूँ, ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी फोर करता हूँ तो कितना आ रहा है, देखो वन आ रहा है, काम बन रहा है, ठीक है। तो ऐसे देखिए आपको है जो थोड़ा कभी कभार मेहनत भी करना पड़ सकता है, लेकिन ऐसे आसानी से आप कर सकते हैं। और, और कोई कहेगा कि मुझे ऐसे गुणनखंड करने ही नहीं आ रहे हैं डायरेक्ट, तो ऐसे कर लो गुणनखंड आप। गुणनखंड के भी हमारे वीडियो आए हुए हैं फैक्टर करने के, आ, चैनल के प्लेलिस्ट पर मिल जाएंगे। टू से डिवाइड किया थ्री हंड्रेड, टू से डिवाइड किया, आ, टू से डिवाइड किया, उसके बाद मैंने थ्री से डिवाइड किया, फाइव से डिवाइड किया, फाइव से डिवाइड किया, फाइव से डिवाइड किया, वन। देखो five multiply five multiply three, two multiply two multiply two. Okay, हमने यहाँ पे क्या काम किया है, इनका मल्टीप्लाई एक साथ लिया है, इनका मल्टीप्लाई एक साथ लिया है। अब देखो पच्चीस मल्टीप्लाई यदि हम माइनस चौबीस करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, माइनस सात सौ आएगा। यानी वापस ये भी आ रहा है, ये भी कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे मैं एक को क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे लाइन लिखेंगे हम गुणनखंड करने पर, ओके, एक को क्या लिख सकता हूँ दोस्तों, एक को लिख सकता हूँ मैं पच्चीस माइनस चौबीस लिख सकता हूँ, और साथ में x है तो x ले लिया, और माइनस कितना है दोस्तों आपका तीन सौ बराबर जीरो। और उसके बाद क्या करना होता है, इन दो को एक साथ लेना है, इन दो को एक साथ लेना है। यहाँ से मैं x को बाहर कॉमन ले सकता हूँ, तो मेरे पास क्या बचा, टू एक्स प्लस पच्चीस बचा। ओके, और कुछ भी बाहर कॉमन नहीं आ रहा है। यहाँ से मैं माइनस चौबीस को बाहर ले सकता हूँ, एक मिनट सॉरी, माइनस चौबीस नहीं, बारह आएगा, ठीक है, बारह को बाहर ले सकता हूँ, तो यहाँ पे क्या आ गया, टू एक्स आ गया, और यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों आपका कितना, पच्चीस, ठीक है, पच्चीस। देखिए डायरेक्ट आप कैसे पता लगाएंगे, बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पर आ, जो पच्चीस का टेन मल्टीप्लाई होता है, टेन टाइम मल्टीप्लाई होता है, कितना होता है, टू फिफ्टी होता है, और टू टाइम और करेंगे मतलब बारह टाइम करेंगे कितना आएगा, थ्री हंड्रेड, और ये बारह हमने बाहर ले लिया है, यानी बारह मल्टीप्लाई पच्चीस कितना होता है, थ्री हंड्रेड होता है, बारह हमने बाहर ले लिया है तो हमारे पास कितना, पच्चीस बच गया, और यहाँ पे आपका दो आ गया। और माइनस साइन बाहर क्यों लिया, क्योंकि यहाँ भी माइनस है, यहाँ भी माइनस, एक तो कारण यह, दूसरा यह प्लस का है, यह भी प्लस का, तो इन दोनों को समान बनाने के लिए हमने माइनस साइन बाहर लिया। ये ध्यान रखें गुणनखंड में ये जो दोनों आपके बनते हैं ये समान होने ज़रूरी है। तो फिर हम इनको बाहर लेते हैं, तो देखो two x plus twenty five को मैंने बाहर लिया तो यहाँ एक्स बचा, यहाँ पे माइनस बारह बचा, इक्वल टू क्या है, ज़ीरो। अब मेरा काम क्या होता है, two x plus twenty five equal to zero और एक्स माइनस बारह इक्वल टू ज़ीरो करना होता है। तो यहाँ से x की वैल्यू मेरे पास क्या आ जाती है, देखो पच्चीस इस तरफ जाएगा, प्लस का माइनस का हो जाएगा, ये मल्टीप्लाई में डिवाइड में आएगा, ठीक है, बारह चौबीस पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव कितना, एक होता है, पच्चीस बनता है, ठीक है, तो यानी बारह पॉइंट पाँच आ गया। अब इसको यहाँ भेजेंगे तो x बराबर कितना आ गया, बारह आ गया। ये आपके क्या है दोस्तों, समीकरण के मूल है। तो यहाँ लास्ट में लाइन लिखता है, अंतः मूल आपके क्या निकल कर आए हैं, माइनस बारह पॉइंट पाँच व बारह है, ठीक है। समीकरण लिख के उसके बाद पूरा ऐसे लिखना होता है, स्पेस कम है इसीलिए मैं डायरेक्ट इतना ही लिखा है। ओके, तो ये रहता है दोस्तों आपका समीकरण के मूल ज्ञात करने का गुणनखंड विधि से तरीका। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट कर बताएं, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।